अस्टेलिया को पहले ही T20 मुकाबले में पठखनी देने के लिए रोहित शर्मा ने अपने 11 नाम तैय कर लिये हैं जिसके साथ वो मैदान पर उतरने जा रहे हैं दरसल एशिया कप में भारत के निराशा जनक प्रदर्शन के बाद फैन्स टीम इंडिया से खपा हैं लेकिन अब रोहित आस्टेला के खिलाफ पहले ही मुकाबले में धमा के धर जीत दर्च करके एक बार फिर फैन्स का भरोसा जीतना चाहते हैं इसलिए बो एक तरफ आपनी मर्जी से 11 खिलाडियों को चुञ चुके हैं जिस पर वो आग बंद करके भरोसा करते हैं रोहित को भरोसा है कि ये खिलाडी उन्हें जिताने के लिए पूरा दम लगा देंगे तो चलिए जानते हैं कि किन 11 खिलाडियों के साथ रोहित अपना केल राहुल के साथ ही मैदान पर जाएंगे जबकि वन डाउन के बाद विराट कोली मैदान पर उतरेंगे इसके बाद अगर कोई विकेट गिरता है तो सूरे कुमार यादो को पीछ पर आने का मौका मिलेगा जबकि वही रोहित के अनुसार मिडल ओर्डर की जिम्मेदारी रिशपपन, दिनेश कार्तिक और हार्दिक पंड़ा बहतर धंग से निभा सकते हैं वहीं गेंद बाजी में ऑस्टेरा के खिलाफ उनका भरोसा या जुवेंदर चहल पर जादा है तेज गेंद बाजी का जिम्मा उन्होंने भुनेश्वर कुमार, दीपक चाहर और जस्प्रीद भूमरा को दे रखा है तो यही है रोहित का वो कंबिनेशन जिसके दम पर वो कंगारू उपर पहले ही मुकाबले में धमाकेदार जीत दर्स्त करेंगे वैसे दोस्तों रोहित की इस प्लेइंग 11 पर आपकी क्या रहा है और आपको क्या लगता है कि किसी दूसरे खिलाडी को मौका दिया जाना चाहिए कॉमेंट्स में हमें ज़रूर बताए